Ninety four point three My F M पे आपके Stocks पड़े हैं इंफोटेनमेंट और ऑसम वाले गानों के जो लगातार बढ़ते जा रहे हैं। Ninety four point three My F M आप सुन रहे हैं मेरे यानी आरजे मीनाक्षी के साथ, और फिर से हम साथ साथ हैं लेकर आपके लिए My Money Guru brought to you by Finvasia. और मेरे साथ हैं Finvasia के को फाउंडर नाटी। नाटी, पिछली बार और काफी टाइम से हम ये बातचीत कर चुके हैं कि Stock मार्केट्स में और गोल्ड में कैसे इन्वेस्ट करें, पर नाटी मुझे ये बताइए कि मतलब मुझ जैसा फ्रेशर या न्यूबी इन्वेस्ट करना चाहती हूं मैं Stocks में, तो मैं शुरू कहां से करूं?
Meenakshi, obviously, first thing is you have to open an account. I would say open an account with Finvasia. Uh, Um, you know, you can trade in commodities, you can trade in currencies, futures, options.
<laughs> Very smart. <laughs>
There are a lot of uh, different things that you can make your investment investment into.
hmm नाटी, ये तो आपने इतने सारे ऑप्शंस बता दिए, मतलब कंफ्यूजन ही हो जाएगा। वैसे एक और कंफ्यूज्ड जो कॉलर हैं जिन्होंने रजिस्टर कराया था, एस एम एस किया था, लिसनर हैं एक हमारे साथ जो आपसे बातचीत करना चाहते हैं। जी,
हाय मीनाक्षी, मैं राघव बोल रहा हूँ सेक्टर थर्टी सिक्स से। मैं नेटी से एक सवाल पूछना चाहूंगा कि मैं एक बिजनेसमैन हूँ और अ, एक लाख के करीब मैं इन्वेस्ट करना चाह रहा हूँ। आपके शो सुनकर ही मुझे ऐसा लगा कि मुझे कुछ इन्वेस्ट करना चाहिए शेयर मार्केट्स में भी, तो कुछ आप इसमें अगर मुझे सजेस्ट कर पाएं।
Raghav ji, I would suggest कि अगर आपने आज तक कभी इन्वेस्ट नहीं किया Stock मार्केट में तो आप निफ्टी में इन्वेस्ट कीजिए, जो कि एक ब्रॉड बेस्ड इंडेक्स है, क्योंकि आपके पास बहुत ज़्यादा वर्क रिसर्च के लिए नहीं होगा और एक लाख रुपए से आप बहुत ज़्यादा मल्टीपल Stocks नहीं खरीद सकते।
ओके, हम्म हम्म
तो आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ।
जी,
अगर आप आज की डेट में निफ्टी में एक लाख रुपया डालते हैं, अज्यूमिंग कि पिछले बीस साल से जो हमारा एक्सपीरियंस है वो एक्सपीरियंस होल्ड्स ट्रू, मान लीजिए आपने एक लाख रुपया आज निफ्टी में डाला और अब हर महीने एक रेकरिंग डिपॉजिट की तरह पांच हजार रुपया निफ्टी में डालते रहिए अगले बीस साल तक, तो at the end of those twenty years आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट रिटर्न को मिलाकर जो होगी लगभग चौहत्तर लाख रुपीस के आसपास होगी।
हम्म ठीक है, हम्म क्या बात कर रहे हो? ओ my God, मेरे एक लाख रुपए ले लो प्लीज अभी। <laughs> That's amazing. I am sure Raghav की प्रॉब्लम तो बिल्कुल सॉल्व हो गई है, इनकी प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गई। वैसे अगर आपकी भी इन्वेस्टमेंट रिलेटेड कोई भी क्वेरी या प्रॉब्लम है तो फ्री एडवाइस लीजिए घर बैठे बैठे। एस एम एस कीजिए, एम वाई सी टाइप कीजिए, स्पेस दीजिए, एम एम जी टाइप करके अपने नेम के साथ सेंड कर दीजिए five three six three six पर। वैसे हमने अपने अंकल, चाचा, फूफा, फ्रेंड सबसे यही सुना है कि Stocks में इन्वेस्ट करने में बहुत रिस्क होता है। अब पूछेंगे उस रिस्क के बारे में और उस रिस्क को फिक्स यानी कम कैसे किया जाए। थोड़ी देर में आप सुनते रहिए ninety four point three My F M पर My Money Guru brought to you by Finvasia, R J Meenakshi के साथ। जियो दिल से। Stocks में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो फ्री एडवाइस दुनिया से क्या मिलता है? मत कर यार, रिस्क बहुत है। <laughs> Ninety four point three My F M पर आप सुन रहे हैं MY MONEY GURU, ये पहला radio talk show on your investment related issues brought to you by Finvasia. और मेरे साथ हैं Finvasia के को फाउंडर नाटी। नाटी, क्या आप ये बता सकते हो कि जो रिस्क रिस्क लोग मतलब कहते रहते हैं बहुत रिस्क है Stocks में इन्वेस्ट करने में, और क्या उस रिस्क को हम कम कर सकते हैं और कैसे?
मीनाक्षी, ऑब्वियसली Stock मार्केट में भी हर बिजनेस की तरह रिस्क है, उस रिस्क को मिटिगेट भी किया जा सकता है। I'll give you an example to make you understand better.
hmm
मान लीजिए आप एक इन्वेस्टर हो जिसने सत्यम के Stock में इन्वेस्ट किया था।
ठीक है,
सत्यम हिंदुस्तान की you know top three I T companies में से एक है।
हाँ जी,
uh, सत्यम के Stock में मान लीजिए आपने, जैसे हमारे पिछले कॉलर थे, एक लाख रुपया डाला होता, सत्यम का Stock एक दिन में अस्सी परसेंट गिरा था।
हाँ हाँ,
अगर आपने एक लाख रुपया सत्यम में डाला होता तो आपका पैसा डूब जाता और वो आज तक कभी रिकवर नहीं किया।
ओ बाय गॉड, डूब गए आप तो।
So the first lesson that you get from it, always do not put your all your eggs in one basket, you need diversification.
Right, one basket, right, hmm hmm
Diversification कैसे होगी? मान लीजिए आप निफ्टी में इन्वेस्ट करते हैं। अब जैसे एग्जांपल देता हूँ सत्यम की, जिस दिन सत्यम अस्सी परसेंट गिरा उस दिन निफ्टी सिर्फ छह परसेंट गिरी।
hmm okay,
तब से लेके अब तक निफ्टी ऑलमोस्ट डबल हो चुकी है अपनी वैल्यू में, पर सत्यम कभी वापस ऊपर नहीं आया।
hmm hmm right,
तो you need diversification in your investments. और तरीके हैं अपना रिस्क मिटिगेट करने के लिए, जैसे ऑप्शंस रहती हैं।
hmm
ऑप्शंस में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं, मान लीजिए आपने एस बी आई का Stock खरीदना है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का Stock खरीदना है, आपने अगर Stock खरीदने की जगह आपने कॉल ऑप्शन बाय कर लिया, उससे क्या होगा, अगर Stock मान लीजिए पच्चीस पचास परसेंट गिर जाता है, आपका नुकसान सिर्फ लिमिटेड है जो कि कॉल ऑप्शन की जो भी वैल्यू होगी।
hmm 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 okay,
पर अगर Stock मान लीजिए सौ परसेंट ऊपर चढ़ जाता है तो आपको सौ का सौ परसेंट मिलेगा।
hmm hmm
So you should be using these kind of instruments and diversification to maintain the risk.
hmm hmm yes yes, वो जो सबसे अच्छी लाइन थी कि don't put all your eggs in one basket. चलिए, ये सब करने से रिस्क डेफिनेटली कम होंगे, बट अगर मैं आपसे ये भी पूछना चाहती हूँ कि बहुत सारे इन्वेस्टर्स जो हैं वो ज्यादातर गोल्ड या प्रॉपर्टी में ही इन्वेस्ट करते हैं, तो क्या कोई तरीका है कि गोल्ड और प्रॉपर्टी में भी हम Stocks के जरिए ही इन्वेस्ट कर सकें और हम मुनाफा कमाएं? <laughs> ये हम जानेंगे लेकिन थोड़ी देर में नाटी से। आप सुनते रहिए ninety four point three My F M पर my money Guru, brought to you by Finvasia. और आपकी कोई भी Stock रिलेटेड क्वेरी हो तो आप एस एम एस कर सकते हैं, एम वाई सी टाइप कीजिए, स्पेस दीजिए, एम एम जी टाइप करके अपने नेम के साथ सेंड कर दीजिए five three six three six पर, या फिर विजिट कर सकते हैं आप my money Guru dot Finvasia dot com. सुनते रहिए ninety four point three My F M R J Meenakshi के साथ जियो दिल से। आपके Stocks ninety four point three My F M पे डबल और ट्रिपल हो रहे हैं। <laughs> सुन रहे हैं आप MY MONEY GURU का एक brand new episode brought you by Finvasia, और मेरे साथ हैं नाटी, को फाउंडर Finvasia. नाटी, अब ज्यादातर लोग जिन्हें मैं जानती हूँ या जनरली जो लोग, मतलब आप देखो पंजाबियों को तो खास तौर पे ये है कि वो गोल्ड में या प्रॉपर्टी में ही इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो क्या अब कोई तरीका है कि Stock मार्केट्स के थ्रू आप गोल्ड या प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकें?
मीनाक्षी, Stock मार्केट एक प्रॉक्सी होता है of all the businesses out there. Stock market में आप किसी भी चीज में इन्वेस्ट कर सकते हैं प्रॉक्सी के जरिए। मान लीजिए आपको प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना अच्छा लगता है, जैसे हमारे अभी कॉलर थे जिनके पास एक लाख रुपया फ्री था जिन्होंने इन्वेस्ट करना था।
ओके, हम्म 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 ठीक है,
अगर आपने प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना हो तो आप एक लाख रुपए में कहाँ पर इन्वेस्ट करोगे?
कहीं नहीं यार, कुछ नहीं आता आजकल।
और अगर आपने वही एक लाख रुपया सोने में डालना होता तो एक लाख रुपए में शायद आपको तीन तोला सोना मिलेगा मेकिंग चार्जेस काट कर।
हाँ हाँ
पर अगर आप उसी एक लाख रुपए से Stock मार्केट में गोल्ड या प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, एग्जांपल से प्रॉपर्टी के लिए आप प्रॉपर्टी Stocks में डाल सकते हैं, जैसे डी एल एफ में पैसा डाल दिया है, तो जब प्रॉपर्टी की कंडीशंस बढ़ेंगी, प्रॉपर्टी के रेट्स बढ़ेंगे, Stocks भी नेचुरली पिक होंगे। वैसे जगह अगर आपको गोल्ड में पैसा डालना है, आपने गोल्ड ई टी एफ में डाल सकते हो, मन्ना पूर्णा, टाइटन, ये सब कंपनीज हैं जो गोल्ड का जिनमें एक्सपोजर है।
हम्म हम्म राइट,
वैसे अगर आपको किसी भी और चीज़ में अपना इन्वेस्ट करना, आपको लगता है कि जैसे इन जनरल मुझे लगता है कि हिंदुस्तान की इकोनॉमिक कंडीशंस बेटर होने वाली हैं, तो आप banking sector as a whole, bank Nifty में इन्वेस्ट कर सकते हैं, पी एस यू में।
हम्म
या बैंक निफ्टी में। So for every single thing, stock market is business and you investing in business, so you have a proxy in the stock market for it.
Right, so मतलब आप उसके ही Stocks में इन्वेस्ट कर सकते हैं। ऑब्वियसली जैसे एक लाख में क्या प्रॉपर्टी और क्या सोना आएगा। बहुत ही अमेजिंग आपने टिप बताया, मतलब मुझे समझ में आ रहा है, I think सबको समझ में आ रहा होगा। <laughs> अमेजिंग। चलिए, हर तरह से Stocks में इन्वेस्ट करने के लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स ज्यादा हैं। ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आपकी है जो आप चाहते हैं कि सॉल्व करें नाटी, तो एस एम एस कीजिए, एम वाई सी टाइप कीजिए, स्पेस दीजिए, M M G that is my money Guru type करके अपने नेम के साथ सेंड कर दीजिए five three six three six पर, और आप उसके जरिए मेरे शो पे भी आ सकते हैं। सुनते रहिए ninety four point three my F M. और नाटी, मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि ये तो बात हो गई कि Stocks में किस तरह से इन्वेस्ट करें, बट कौन से सेक्टर्स में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, इस बारे में हम जानेंगे थोड़ी देर में।
Absolutely.
Ninety four point three my F M सुनते रहिए आर जे मीनाक्षी के साथ। जियो क्या बात।
दिल से।
Stock कर रहे हैं आप ऑसम वाले गाने and how to invest in stock markets only on ninety four point three My F M, मेरे यानी आर जे मीनाक्षी के साथ। शो सुन रहे हैं आप my money Guru brought you by Finvasia, और अब मेरे को होस्ट कहीं बन चुके हैं <laughs> नैटी, आप को फाउंडर हैं Finvasia के। ऑनेस्टली मैं ये आपसे पूछना चाहती हूँ कि मैं अगर इन्वेस्ट करना चाहूँ, ये तो आपने बता दिया कि आप Stocks में किस तरह से इन्वेस्ट करें और रिस्क कैसे कम किया जाए, लेकिन अगर मैं इन्वेस्ट कहीं करना चाहूँ तो वो जैसे दिल तो पागल है में शाहरुख खान का डायलॉग था ना कि मुझे कैसे पता चलेगा, क्या वो सेक्टर्स मेरे नाम का साइन बोर्ड हाथ में लेके आएंगे कि मुझ में इन्वेस्ट करो? <laughs> तो कौन से सेक्टर्स में नाटी इन्वेस्ट किया जाए, ये बताएं हमें।
मीनाक्षी, जैसे हम आज की डेट में Stock मार्केट को एनालाइज करते हैं तो we realise कि banking sector, specially P S U banks, they are trading at a very cheap valuation, जिसमें हम एक्सपेक्ट करते हैं कि अगले दो से तीन साल में सिग्निफिकेंट आउट परफॉर्मेंस मिल सकती है।
Okay.
I T stocks ने पिछले एक साल में बहुत अच्छा प्रदर्शन दिखाया है, they are up almost fifty eight percent on an average.
अच्छा किया है। हम्म hmm hmm
Retail sector में I would say stay little bit cautious, क्योंकि they are been affected highly by the government debt और गवर्नमेंट पॉलिसीज से, so there is no clear picture over there.
okay. Hmm hmm
Real estate was the worst performing sector last year. I think uh, we all know that we all had the pain, but we are still waiting for the interest rate regime to pacify a little bit, to be more uh, pro real estate growth.
right.
Uh, so we'll say stay cautious of that.
Right.
Overall I think दो हज़ार चौदह दो हज़ार पंद्रह का जो अपना फाइनेंशियल ईयर है, ये एक स्टेबल फाइनेंशियल ईयर रहेगा Stock मार्केट्स के लिए।
हम्म हम्म
हमारी जो जनरल इलेक्शंस हैं उसके बाद हमें एक क्लियर डायरेक्शन मिलेगी कि किस तरफ हमारी इकोनॉमी और हमारी गवर्नमेंट पॉलिसीज जाएंगी।
मिल जाएगा। हम्म
And I think this would be certainly a good time to invest if we have a much stable political regime post the elections as well.
hmm Absolutely, wow. तो मतलब इसका कुल मिला के बैंकिंग और I T sector are the safest bet to, अगर आप इन्वेस्ट कहीं सेक्टर में कर।
I would say जहां से हम देखते हैं, we think banking and I T sector is going to uh, give you much better returns uh, in next two to three years.
क्या बात है। और अगर ये जो एक्स्ट्रा रिटर्न मिले ना, ये मेरे और नेटी में बराबर बांट देना। <laughs> Amazing यार, मुझे तो बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलती है हमेशा। Natty, I really want to thank you for that from my bottom of my heart.
I mean, actually, it's a pleasure to be here in the studio with you.
Amazing. चलिए ये विमेन पावर को थोड़ा और स्ट्रांग करते हैं। अब विमेन एंड इन्वेस्टमेंट्स, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं? आपको बता दूं, सिर्फ एक लाइन बोलूंगी कि women are better investors than men. बात चुभी, इस बारे में हम ज्यादा जानेंगे अगली बार और मेरे साथ होंगी एक खास मेहमान भी। आप सुनते रहिए ninety four point three My F M पर my money Guru R J Meenakshi के साथ, brought you by Finvasia. Jio.
दिल से।